राधे सबको मेरी तरफ से। आज हम एंजल गाइडेंस देखेंगे आप लोगों के लिए करंट सिचुएशन के अकॉर्डिंग। अभी वो आपकी करंट सिचुएशन यानी प्रेजेंट सिचुएशन कोई भी हो सकती है, आपका रिलेशनशिप, आपका करियर, आपका बिजनेस, आपका जॉब, आपकी हेल्थ, आपकी स्पिरिचुअल जर्नी, जो भी आपको क्वेश्चन करना है आप एक क्वेश्चन कर सकते हैं। उसके बाद आपको कोई एक ब्रेसलेट चूज़ करना है। यह है हमारी पाइल वन और यह है हमारी पाइल टू। कोई भी एक आप इंट्यूटिवली चूज़ कर सकते हैं। ये टाइमलेस जनरल मैसेजेस होते हैं, काफ़ी लोगों की एनर्जीज होती हैं इस मैसेजेस में, तो जो भी आपके साथ मैसेजेस रेजोनेट कर रहे हैं उन्हीं को ही लेना है, बाकी सबको लीव it कर देना है। अगर आपको ऐसा लगे कि मैसेजेस आपके साथ रेजोनेट नहीं हो रहे हैं तो लीव it कर दीजिए। सबसे पहले हम जिन्होंने भी येलो ब्रेसलेट चूज़ किया है उनके लिए देखेंगे क्या गाइडेंस आ रही है। मैंने ऑलरेडी कार्ड शफल कर रखे हैं। यहाँ पे अनलाइकली का कार्ड आया है। जो भी आपकी क्वेश्चन है, जो भी आप जानना चाहते हैं, उसके लिए ये गाइडेंस आ रही है कि कुछ और अल्टरनेटिव आपके लिए वेट कर रहा है। जिस टाइप का सिचुएशन या सिनेरियो आप सोच रहे हैं, बुरी से बुरी या अच्छी से अच्छी सिचुएशन आप अपने माइंड में लिए हुए हो कि ऐसा होना चाहिए या ऐसा होगा, उस तरीके से चीज़ें नहीं हो सकती हैं, कुछ अलग ही होंगी। आपकी आ, क्या बोलते हैं, सोच के परे कुछ अलग ही होगा। या तो अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपके अकॉर्डिंग, आपके फेवर में चीज़ें नहीं हो रही हैं, तो वो चीज़ें आपके लिए बनी नहीं है। वो सिचुएशन, वो रिलेशनशिप, वो करियर या जिस बात पे आप जा रहे हो वो आपके लिए अभी सही समय नहीं है वहाँ पे जाने के लिए। कुछ दूसरा आपको अल्टरनेटिव ऑप्शन देखने के लिए बोला जा रहा है। यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है जिन्होंने भी फर्स्ट ब्रेसलेट चूज़ किया है वो अपने इमोशनली टच है, उनका इमोशनल टच उनसे बहुत ही ज़्यादा दूर है, अपने इमोशंस का ध्यान नहीं रख रहे हैं। फैमिली में या पर्सनली उनके इमोशंस कुछ इम्बैलेंस है, जिसकी वजह से उन्हें कुछ समझ नहीं आ रहा कि उन्हें किस डायरेक्शन में आगे बढ़ना चाहिए। आपको यहाँ पे सबसे पहले अपने इमोशंस को हील करने की ज़रूरत है। पाइल वन, ऐसी चीज़ों से कनेक्ट करिए जो आपको इमोशनली अच्छा फील करवाती हो। डांस हो गया, म्यूज़िक हो गया, कुकिंग हो गया, आर्ट हो गया, शॉपिंग, जो भी आपको अच्छा लगता है, जिससे खुशी मिलती है आपको, वो करिए। तो आपके इमोशंस बैलेंस में आएंगे और फिर आप अपने लिए सही से डिसीजंस ले पाएंगे। ये थे आपके लिए मैसेजेस पाइल वन।
अब जिन्होंने भी पाइल टू चूज़ की है, ब्लू ब्रेसलेट, हम लोग उसके लिए देखेंगे क्या कार्ड्स आए हैं। फॉरगिवनेस का कार्ड आया है। आपको माफ़ करना है अपने को, सामने जो भी है पर्सन जिन्होंने आपके साथ अच्छा नहीं किया उनको भी माफ़ करना है। अब यहाँ पे ये भी सिचुएशन हो सकती है कि आप गिल्ट में हो, शेम में हो, पेन में हो कि पास्ट में आपसे कुछ गलतियाँ हो गई जो नहीं होनी चाहिए थी और ऐसे कैसे हो गई, आपको वो सारी बातें एक बोझ की तरह आपके दिल में बसी हुई है, तो उन सारी चीज़ों को भी रिलीज़ करने के लिए बोला जा रहा है और अपने आप को फॉरगिव करने के लिए बोला जा रहा है। ठीक है, कोई बात नहीं, गलतियाँ सबसे होती हैं, पर उन गलतियों को वापस रिपीट नहीं करना है। आपको उन गलतियों से सीखना है और आगे ग्रो करना है। और अगर ऐसी सिचुएशन है कि आपके साथ किसी ने बहुत बुरे तरीके से बिहेव किया है या कुछ चीज़ें अच्छी नहीं हुई है, आपके साथ चीट हुआ है आपके बिजनेस में, आपके करियर में, आपके रिलेशनशिप में, कहीं पे भी कुछ ऐसा हुआ है जो आपको बहुत ही पेन में लिए हुए है, तो वो उन सारी चीज़ों को भी रिलीज़ करें, माफ़ करें, हील करें। अभी उससे क्या होगा, पहला बेनिफिट तो ये होगा कि आपने जो अपनी सारी पावर उस पेन को और उस सामने वाले इंसान को दे रखी है, जैसे को सामने वाले की मिस्टेक थी तो हम ऐसा ही कहेंगे कि आपने सारी अपनी एनर्जी उस सामने वाले इंसान की जो पर्टिकुलर सिचुएशन उन्होंने आपके साथ की उस पास्ट में, उस मोमेंट में आपने अपनी सारी प्रोडक्टिव एनर्जी उसमें स्टक करके रखी है। बहुत डीप मैसेज है, समझिए। अपनी सारी प्रोडक्टिव एनर्जी आपने आपने उस पेन में स्टक कर रखी है, उसे रिलीज़ करनी है। आप माफ़ करके उसे तो फ्री करेंगे, पर सबसे ज़्यादा आप अपने आप को भी फ्री करेंगे। तो आपकी जो भी प्रोडक्टिव एनर्जी है जो पेन में जा रही है, जो स्टक की एनर्जी में, पास्ट की स्टक की एनर्जी में लगी हुई है, वो सारी आपके पास वापस आएगी और आप अपनी लाइफ में दुगनी तेज़ी से आगे बढ़ोगे और आपका एक डायमेंशन, आपकी वाइब्रेशन भी हाई हो जाएगी। क्योंकि हम जब भी किसी को फॉरगिव करते हैं ना, हम सबसे हाईएस्ट वाइब्रेशन पे होते हैं, क्योंकि forgiveness is the only thing जो आपको आपके बुरे से बुरे कर्मा से फ्री करवा सकता है। ये है आप लोगों के लिए मैसेजेस। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, गॉड ब्लेस you.